हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आज के इस नए वीडियो में। आप सभी को ये जानकर बहुत खुशी होगी कि जिसका आप लोग लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे वो आज ख़त्म हो गया है। जी हाँ दोस्तों, आज परिवहन विभाग के द्वारा बिहार पुलिस ड्राइवर का रिजल्ट घोषित कर दिया गया है और इस रिजल्ट में कितने पास हुए और कितने वेटिंग में हैं, ये सभी जानकारी आपको इस वीडियो में बताऊंगा, तो देखते रहिए इस वीडियो को अंत तक। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल royal sharma को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी कर ले, ताकि किसी भी एग्ज़ाम के रिजल्ट से संबंधित नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिले। तो चलिए दोस्तों, चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर। ये देखिए दोस्तों, CSBC website, इसका ऑफिशियल वेबसाइट है दोस्तों csbc.bihar.nic.in। इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों, हम लोग central selection board of constable के वेबसाइट पर आ गए हैं। यहाँ देखिए दोस्तों, आपको होम पेज नजर आएगा। यहाँ देखिए साइड में दोस्तों आपको सबसे पहले नजर आएगा बिहार पुलिस, उसके बाद दोस्तों है बिहार फायर सर्विस, उसके बाद दोस्तों है होम प्रिंस डिपार्टमेंट, उसके बाद दोस्तों है home guard, Bihar home guard, उसके बाद है दोस्तों एक्साइज कांस्टेबल, और फिर दोस्तों है फॉरेस्ट डिपार्टमेंट, और देखिए दोस्तों सबसे लास्ट में यहाँ पर आपको नजर आएगा ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट। तो इस पर दोस्तों क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद दोस्तों देखिए यहाँ पर सबसे पहले दोस्तों आपको ऊपर में ये नज़र आएगा 29/5/2020 का नोटिस। ये दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको न्यू नज़र आ रहा है। इस पर सबसे पहले आपको क्लिक करना है। चलिए हम क्लिक करते हैं। जैसे ही क्लिक कीजिएगा दोस्तों आपको डाउनलोड हो जाएगा। डाउनलोड होने के बाद दोस्तों इसको ओपन करना है। चलिए दोस्तों हम इसको ओपन, देखिए दोस्तों ऊपर में लिखा हुआ है केंद्रीय चयन परिषद सिपाही भर्ती। उसके बाद दोस्तों नीचे में यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए दोस्तों विज्ञापन संख्या 4/2019। ये दोस्तों अप्रैल महीने के 2019 में जो वैकेंसी आया उसका है। यहाँ पर देखिए दोस्तों आपको यहाँ पर नजर आएगा परिवहन विभाग में चलन दास्ता सिपाही पद की चार सौ छियानवे रिक्तियों के लिए दिनांक 2 फरवरी 2020 को आयोजित लिखित परीक्षा का परीक्षाफल। यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं यहाँ पर डेट दिया हुआ है कि ये 2 फरवरी को जो एग्जाम हुआ है 2020 में उसका ये रिजल्ट है।
चलिए दोस्तों नीचे आते हैं। दोस्तों यहाँ पर देखते हैं कि क्या क्या दिया हुआ है। देखिए दोस्तों इस एग्ज़ाम में यहाँ पर आपको टोटल नज़र आएगा स्टूडेंट की संख्या सैंतीस हज़ार सात सौ इकहत्तर, जिसमें से दोस्तों यहाँ पर उनतीस हज़ार पैंसठ स्टूडेंट ही इसमें भाग लिए थे। चलिए दोस्तों अब हम नीचे आते हैं, देखते हैं। देखिए दोस्तों ऊपर में लिखा हुआ है यहाँ पर उनतीस हज़ार पैंसठ अभ्यर्थियों की उत्तर पुस्तिका का मूल्यांकन किया गया है एवं भर्ती हेतु विविध प्रक्रिया का अनुसरण करते हुए विभिन्न कोटियों, गृह रक्षक एवं गैर गृह रक्षक सहित के लिए मूलतः उपलब्ध रिक्तियों के पाँच गुना उम्मीदवारों का लिखित परीक्षा के आधार पर शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए मेधा क्रमानुसार आरक्षण कोटिवार चयन किया गया। इनके कहने के हिसाब से दोस्तों उनतीस हज़ार पैंसठ अभ्यर्थी में से पाँच गुना उम्मीदवार को यहाँ पर शारीरिक दक्षता, इसका मतलब है दोस्तों फिजिकल के लिए चुना गया है। तीन नंबर में देखिए दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है कि भर्ती हेतु योग्य अभ्यर्थियों को प्रमाण पत्रों के साथ सत्यापन के साथ साथ शारीरिक दक्षता परीक्षा यथा दौड़, गोला फेंक तथा ऊंची कूद आदि में सम्मिलित एवं उत्तीर्ण होना अनिवार्य होगा। शारीरिक योग्यता के न्यूनतम निर्धारित मापदंड में कोई छूट नहीं होगी। इसमें दोस्तों देखिए यहाँ पर आपको किसी प्रकार का कोई छूट नहीं मिलने वाला है। सिपाही पद पर नियुक्ति हेतु चयन के लिए अंतिम मेधा सूची शारीरिक दक्षता परीक्षा के अधीन तीनों स्पर्धाओं यथा दौड़, ऊंची कूद एवं गोला फेंक में प्राप्त कुल अंकों के आधार पर तैयार की जाएंगी। यहाँ पर देखिए दोस्तों शारीरिक परीक्षा जो होगा आपको फिजिकल टेस्ट जो होगा उसके आधार पर यहाँ पर आपका चयन किया जाएगा दोस्तों, जिसमें आपको किसी प्रकार का छूट नहीं दिया जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पर चार नंबर में दिया हुआ है दोस्तों लिखित परीक्षा के आधार पर अगले चरण शारीरिक दक्षता परीक्षा के लिए सफल अभ्यर्थियों को परीक्षा फल यहाँ प्रकाशित किया जाएगा। शारीरिक दक्षता परीक्षा का आयोजन कोरोना संक्रमण की स्थिति के दृष्टिगत यथोचित समय पर किया जाएगा। इसकी तिथि तथा स्थान की सूचना समाचार पत्रों एवं पार्षद की वेबसाइट पर प्रकाशित किया जाएगा। दोस्तों यहाँ पर दिया हुआ है फिजिकल एग्जाम के बारे में। दोस्तों आपको कोरोना के वजह से अभी इसको रोका गया है और इसकी जानकारी आपको इसके ऑफिशियल वेबसाइट पर मिलेगा और नहीं तो आपको किसी प्रकार का समाचार पत्र के माध्यम से बताया जाएगा।
चलिए दोस्तों नीचे चलते हैं। यहाँ पर दोस्तों आपको देखिए यहाँ पर पूरे डिटेल दिया हुआ है कि कितना पद था दोस्तों। इसमें टोटल पद है चार सौ छियानवे पद, जिसमें दोस्तों देखिए क्रम संख्या एक में दिया हुआ है जनरल सामान्य वर्ग अनारक्षित। इसका टोटल पद है दोस्तों वर्तमान रिक्ति में एक सौ संतानवे पद और बैकलॉग रिक्ति में जीरो। उसके बाद दोस्तों है आर्थिक रूप से कमजोर वर्ग, इसका है उनचास वर्तमान रिक्ति में और बैकलॉग में है जीरो। तीसरा नंबर पर है दोस्तों अनुसूचित जनजाति एससी, जिनका पद है वर्तमान रिक्ति में उनासी और बैकलॉग रिक्ति में एक है। चौथा नंबर पर है दोस्तों अनुसूचित जनजाति, जिसका वर्तमान रिक्ति में है पाँच और बैकलॉग रिक्ति में है जीरो। पांचवें नंबर पर है दोस्तों अत्यंत पिछड़ा वर्ग, जिसका वर्तमान रिक्ति में है नवासी पद और बैकलॉग में है एक। छठे नंबर पर है दोस्तों पिछड़ा वर्ग, जिसका वर्तमान रिक्ति है उनसठ और बैकलॉग रिक्ति है एक। सातवें नंबर पर है दोस्तों पिछड़े वर्गों की महिला, पिछड़े वर्ग की जो महिला है उनका वर्तमान रिक्ति है पंद्रह और बैकलॉग रिक्ति है जीरो। इस तरह दोस्तों टोटल वर्तमान रिक्ति हो गया चार सौ तिरानवे और बैकलॉग रिक्ति हो गया तीन। टोटल मिलाकर दोस्तों यहाँ पर आपको ये देखिए दोस्तों चार सौ छियानवे पद। चलिए दोस्तों नीचे चलते हैं। नीचे यहाँ पर देखिए दोस्तों, यहाँ पर जो स्वतंत्रता सेनानी जो होते हैं उनके पोता पोती नाती नतनी की संख्या जो है इसमें ऊपर में दर्शाया गया है। चलिए दोस्तों नीचे स्क्रॉल करते हैं और फिर आपको सीधे ले चलते हैं रिजल्ट पर। ये देखिए दोस्तों आपको यहाँ से रिजल्ट स्टार्ट, कुल रिजल्ट दोस्तों यहाँ पर आठ पेज में दिया गया है, जिसमें से दोस्तों कुल पद है चार सौ छियानवे। लेकिन यहाँ पर दोस्तों रिटन एग्जाम में जो पास हुए हैं कुल अभ्यर्थी हैं दो हज़ार चार सौ पाँच। अगर कुल पद से अगर इसमें डिवाइड किया जाए दोस्तों तो एक पोस्ट के लिए कम से कम उनचास बंदे सरकार को ले रही है। चलिए दोस्तों देखते हैं नीचे से लेकर ऊपर तक। देखिए दोस्तों यहाँ पर सभी में आपको रिजल्ट दिखाया जा रहा है। इसमें आप अपना रिजल्ट चेक कीजिए। है तो बहुत खुशी की बात है दोस्तों।
अगर आपको VIDEO PASAND आया है तो हमारे चैनल को LIKE और SUBSCRIBE ज़रूर कीजिएगा।